दोस्तों कर मैंने एक वीडियो देखी जिसमें श्रीकान प्यागी नाम का एक शब्स एक महिला के साथ बहुत ही जादा बत्तमीजी कर रहा था और इस बत्तमीजी का कारण ये था कि ये दोनों लोग दिली से सटे हुए नोईडा के सेक्टर 93 के ग्रांड ओमेक सुसाइटी में रहते हैं और दोनों के यहाँ पे फ्लाट हैं अब श्रीकान प्यागी ने कतित तौर पर अपने घर के आगे काफी धे सारे प्लांट लगा दिये आपको बता दे कि जो लोग सुसाइटी में नहीं रहते हैं घरों में रहते हैं उन्हें आदत होती है कि वो घरों के बाहर पहले गमले लगाते हैं उसके बाद आगे के बर नहीं लगा सकते हैं इस बात पर श्रीकांत ने इस महीला के साथ इस हद तक बत्तमीजी करी कि वो उन्हीं मा बहनती गालिया देने पर आ गए इतनी अभधर भाशा के कोई पुरुष अपनी महीला के साथ घर पर ऐसी भाशा का इस्तिमाल नहीं करता होगा लेकिन उसके बाव महीला अपने दम पर लड़ती रही वैसे मैं यह नहीं करूंगी कि हमेशा महीलाय सही होती है कई बार महीलाय गलत भी होते हैं जैसे कि हमने लखनों में देखा था जो फ्लाइंट किक कर करके एक लड़की ने एक लड़के को बेवजा बीच सड़क पर मारा था और उस वक कभी अपने आपको भाजपा के किसान संगठन का हिस्सा बताता रहा था अब भाजपा ने बोल दिया है कि ये हमारा सदस्य नहीं है लेकिन सच तो ये है कि दरसल श्रीकांत त्यागी के अगर आप सोशल मेडिया पर देखेंगे तो कई भाजपाई नेताओं के साथ उनकी तस यानि कि भाजपा ने अब जो ये अपना किनारा किया है श्रीकांत से वो साफ साफ गलत साबित हो रहा है तो ऐसे में श्रीकांत त्यागी के कारण भाजपा को जूट बोलने की क्या ज़ूरत थी वो ये जरूर कह सकते थे कि हाँ हम इसे अपनी सदस्यता से निकालते हैं ल को बता दे कि साल 2020 में भी श्रीकांत त्यागी को उसकी पत्नी ने लखनों के गोंती रगर के एक होटल में पकड़ा था किसी और महिला मित्र के साथ और जब त्यागी की पत्नी ने श्रीकांत को एक महिला मित्र के साथ पकड़ा तो उसने उस महिला मित्र के साथ भी काफी पुलिस भी दर्ज कराए थे अश्री कान्त त्यागी खुद गायब है उनकी दबिश की जा रही है लेकिन उनका फोन बन है उन्हें ट्राक किया जा रहा है लेकिन वो गायब है अब सबार यहां उठता है कि यहां गलती किसकी है दरसल गलती तो यहां पर साफ दिख रही है कि एक पुरुश की है लेकिन ज कि घर की जिन्होंने अपने घर के बेटे को संसकार नहीं दिये जिन्होंने अपने बेटे को कभी भी यह नहीं सिखाया कि महिलाओं के साथ कैसे बात करने चाहिए अगर आप एक पत्नी है तो आप अपने पत्नी को सिखाया अगर आप एक मा है तो आप अपने बेटे को सीख कि आपको कैसे अपने पुरुषों के साथ व्यवहार करना चाहिए और पुरुषों को कैसे महिलाओं के साथ व्यवहार करना चाहिए अगर यह संसकार बहुत ही कम रूमर में सिखा दिये जाए पुरुषों को लड़कों को तो शायद वो बढ़े होकर बाहर जाकर ये सब गुंडा बंती नहीं करेंगे दोस्तो इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय है हमें एक कमेंट सेक्शन पर पनी इजराय जरूर बताए